अगर आप अपना फ़ोन 100 परसेंट चार्ज करते हो तो आप एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। या अगर आप अपना फ़ोन 90 परसेंट से भी ज़्यादा चार्ज करते हो तब भी आप एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। आप अपने smartphone की battery की लाइफ कम कर रहे हो। आजकल हमारे फ़ोन में एक फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप अपना फ़ोन फास्ट चार्जिंग से हमेशा चार्ज करते हो तब भी आप एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। जब भी हम कोई नया smartphone लाते हैं तो स्टार्टिंग में हमें अच्छा battery बैकअप देखने को मिलता है, लेकिन विद टाइम हमारी battery धीरे धीरे डिग्रेड होने लगती है और कम टाइम निकलता है, क्योंकि बहुत सारे लोग कुछ ऐसी गलतियाँ करते हैं जिससे उनकी battery जल्दी से डेड हो जाती है। देखो, ये iphone जिससे ये वीडियो अभी शूट हो रही है मैंने एक साल पहले लाया और अभी भी इसकी battery हंड्रेड है पूरी तरह से, क्योंकि मुझे अपनी battery को संभालना आता है, मुझे अपनी battery को सेव करना आता है। इसलिए इस वीडियो में दोस्तों कुछ important tips मैं आपको बताऊंगा, कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स मैं आपको बताऊंगा जिससे आप अपने फ़ोन की battery बचा सकते हो और जिससे आप अपनी फ़ोन की battery की लाइफ बढ़ा सकते हो। और कुछ कॉमन मिसकंसेप्शन हम दूर करेंगे, जैसे क्या इन्वर्टर पे चार्ज करने से battery पे कोई असर पड़ता है, क्या पावर बैंक से चार्ज करने से battery पे कोई असर पड़ता है, क्या गाड़ी में चार्ज करने से battery पे कोई असर पड़ता है। इन सभी क्वेश्चंस के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना, ये इन्फॉर्मेशन उनके भी काम आ सकती है। दोस्तों मेरा नाम है नाफी जावेद और आप देख रहे हैं Nafzz Tech। कैसे बचा सकते हो आप अपनी smartphone की battery, चलो देखते हैं। अब आपको अपना फ़ोन हमेशा हंड्रेड परसेंट चार्ज क्यों नहीं करना है वो मैं आपको एक छोटे से बलून की हेल्प से समझाऊंगा। अभी आप देखो, ये छोटा सा बलून है मेरे पास, इसमें मैंने इसकी कैपेसिटी से कम हवा भरा है। तो अगर मैं हमेशा इसमें इसकी कैपेसिटी से कम हवा भरूंगा तो ये ज़्यादा देर तक टिकेगा। अब आपको पता है जितनी बार मैं इसमें हवा भरूंगा उतनी बार इसका ये मटेरियल ढीला पड़ जाएगा, ये कमज़ोर होगा। लेकिन चूँकि मैं इसकी कैपेसिटी से कम इसमें हवा रख रहा हूँ तो ये ज़्यादा देर तक टिकेगा। इन कंपैरिजन अगर मैं इसमें कंटिन्यूसली उतना हवा भरूंगा जितना इसमें आ सकता है तो इसका मटेरियल जल्दी से कमज़ोर होगा और ये जल्दी से फटेगा। अब ऐसा ही कुछ स्मार्टफोन्स में भी होता है। अब ऐसा नहीं है कि आप अगर अपनी smartphone battery को हंड्रेड परसेंट चार्ज करोगे कंटिन्यूसली तो वो फटेगी, ऐसा नहीं होता है। लेकिन कहने का मतलब है कि जो साइड रिएक्शंस होती है साथ में, जैसे इसका मटेरियल ढीला पड़ जाता है, कमज़ोर हो जाता है, उसी तरह से जब आप अपनी battery चार्ज करते हो तो जो साइड रिएक्शंस होती है जिसकी वजह से विद टाइम हमारी battery धीरे धीरे डिग्रेड होने लगती है। अगर आप फुल चार्ज करते हो कंटिन्यूसली तो वो साइड रिएक्शन जल्दी हो जाती है और हमारी battery की लाइफ कम होती है। तो इसीलिए सजेस्ट किया जाता है कि आप अपनी battery 80 परसेंट से ज़्यादा चार्ज नहीं करोगे, उससे आपकी battery की लाइफ बढ़ेगी। और आजकल जो स्मार्टफोन्स होते हैं उनमें एक ऑप्शन मिल जाता है जहां पे आप अपनी चार्जिंग लिमिट सेट कर सकते हो। iphone और android दोनों में आप सेटिंग्स में जाओगे, वहाँ पे आपको battery का ऑप्शन मिल जाता है और वहाँ पे आप चार्जिंग लिमिट सेट कर सकते हो। मैंने भी अपनी फ़ोन में चार्जिंग लिमिट सेट की हुई है 80 पे। मेरा फ़ोन 80 से ज़्यादा कभी चार्ज नहीं होता है। और यही सेम प्रॉब्लम होती है अगर आपकी battery 20 परसेंट से नीचे जाती है बार बार, तो वो साइड रिएक्शन तब भी ज़्यादा हो जाते हैं, तब भी आपकी battery की लाइफ कम होती है। तो ऑप्टिमल battery लेवल्स है 20 टू 80 परसेंट। ट्वेंटी परसेंट जब आपकी battery हो जाएगी उस टाइम आप चार्जर कनेक्ट करोगे, और जब 80 परसेंट battery आपकी चार्ज होगी तो आप चार्जर डिस्कनेक्ट करोगे। ऑप्टिमल लेवल्स है 20 टू 80 परसेंट। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा अगर आप 40 टू 80 परसेंट मेंटेन कर सकते हो तो वो बेटर रहेगा। अब मुझे पता है आप हमेशा 40 टू 80 मेंटेन नहीं कर सकते, कभी कभी आपकी battery नीचे जा सकती है, लेकिन आपको एवरेज में 40 टू 80 परसेंट मेंटेन करनी है, उससे आपकी battery लाइफ बढ़ सकती है।
और आजकल हमारे स्मार्टफोन्स में फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन मिल जाता है। फास्ट चार्जिंग से आप चार्ज कर सकते हो, लेकिन कंटिन्यूसली आपको फास्ट चार्जिंग यूज़ नहीं करनी है। उससे क्या होता है, नंबर वन, आपका डिवाइस हीट हो सकता है, और नंबर टू, जो battery के अंदर जैसे मैंने कहा रिएक्शंस होती है तो वो जल्दी से हो जाती है, तो उससे battery पे ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, स्ट्रेन पड़ता है। अब ऑफकोर्स जिन फ़ोन्स में फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन मिल जाता है वो उसी तरह से डिज़ाइन किए जाते हैं ताकि वो फास्ट चार्जिंग को हैंडल कर पाए, लेकिन आपको बार बार फास्ट चार्जिंग यूज़ नहीं करनी है। दो रीजंस मैंने आपको बताए, फ़ोन हीटअप हो सकता है और अगर इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स इंक्लूडिंग स्मार्टफोन्स का सबसे बड़ा कोई दुश्मन है वो है हीट। अगर आपका फ़ोन हीटअप हो जाता है तो दैट इज़ अ प्रॉब्लम, उससे battery की लाइफ कम हो सकती है और लॉन्ग टर्म के लिए smartphone हेल्थ के लिए भी वो सही नहीं है। तो फास्ट चार्जिंग आप यूज़ कर सकते हो ओकेजनली, लेकिन उसको कंटिन्यूसली यूज़ नहीं करना है। और कुछ लोग चार्जर कनेक्ट करके छोड़ जाते हैं, वो रात को सोते हैं, पहले चार्जर लगाते हैं, फिर सुबह उठते हैं चार्जर निकालते हैं। मैं आपको सजेस्ट करूंगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको जो मॉडर्न स्मार्टफोन्स हैं उनको डिज़ाइन किया जाता है वो ऑटोमेटिकली चार्जिंग बंद कर देते हैं। जब वो हंड्रेड परसेंट चार्ज होते हैं तो वो ऑटोमेटिकली चार्जिंग बंद करते हैं। लेकिन इट इज़ ऑलवेज रिकमेंडेड और सजेस्टेड, और आई मीन कितना ही टाइम लगता है, आप यहाँ पे लीड प्लग आउट करोगे, वेयर एंड टेयर से बच जाएगा आपका डिवाइस। कुछ लोग चार्जर को लेके कंफ्यूज हो जाते हैं। अगर आपका phone for example twenty watt charging support करता है और आपके पास दो ऑप्शंस होंगे, ट्वेंटी फाइव वाट चार्जर आपके पास होगा और फिफ्टीन वाट चार्जर आपके पास होगा। अब कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, अगर हम फिफ्टीन वाट चार्जर यूज़ करेंगे तो हमारा फ़ोन ख़राब हो जाएगा, या अगर हम ट्वेंटी फाइव वाट चार्जर यूज़ करेंगे तो हमारा फ़ोन ख़राब हो जाएगा। मैं आपको बता रहा हूँ दोनों केस में कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप ट्वेंटी फाइव वाट चार्जर भी यूज़ कर सकते हो और आप फिफ्टीन वाट चार्जर भी यूज़ कर सकते हो। हाँ, अगर आप फिफ्टीन वाट चार्जर यूज़ करोगे तो आपका फ़ोन स्लो चार्ज होगा, लेकिन आपका फ़ोन हीट नहीं होगा। तो लॉन्ग टर्म battery हेल्थ के लिए फिफ्टीन वाट चार्जर आपके लिए बेस्ट रहेगा as compare to twenty five watt charger. लेकिन ट्वेंटी फाइव वाट चार्जर में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। चार्जर ट्वेंटी फाइव वाट होगा, चार्जर का आउटपुट ट्वेंटी फाइव वाट होगा, लेकिन जो हमारे फ़ोन्स आजकल आते हैं वो डिज़ाइन इसलिए किए जाते हैं, इस तरह से किए जाते हैं, जितना इनको पावर चाहिए उतना ही लेते हैं। तो ट्वेंटी फाइव वाट चार्जर में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये रहा हार्डवेयर का पार्ट। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स में आपको बताऊंगा जो आप अपने फ़ोन में करोगे, जिससे आप अपनी battery बढ़ा सकते हो, जिससे आप अपनी battery सेव कर सकते हो और आपकी battery में ज़्यादा टाइम निकलेगा। नंबर वन, जब कुछ लोगों का फ़ोन मैं ओपन करता हूँ तो जैसे वहाँ पे खजाना निकलता है, ब्राइटनेस इतनी ज़्यादा होती है। Brightness one of the biggest factor होता है जो आपकी battery खाता है। तो आप अपनी ब्राइटनेस को जितनी आपको चाहिए उससे कम रखोगे। आजकल अडेप्टिव ब्राइटनेस का ऑप्शन मिल जाता है, आप वो भी ऑन कर सकते हो या आप मैनुअली भी ब्राइटनेस सेट कर सकते हो। जितनी ब्राइटनेस आपकी कम होगी उतना ज़्यादा टाइम आपकी battery में निकलेगा। नंबर सेकंड, आप अपने फ़ोन की अननेसेसरी साउंड्स और वाइब्रेशंस बंद करोगे। कुछ लोग जब कीबोर्ड पे टाइप करते हैं तो वहाँ पे पुचुक पुचुक की साउंड्स आती है या उन्होंने वाइब्रेशंस भी ऑन की रखी होती है, तो उसी से अननेसेसरी आप अपनी battery कंज्यूम करते हो, तो वो अननेसेसरी साउंड्स और वाइब्रेशंस आप बंद करोगे। या फॉर एग्जांपल कीपैड साउंड्स आपने ऑन की रखी होती है, उनको आप ऑफ करोगे। नोटिफिकेशंस आपको आती है, वहाँ पे कुछ लोगों की वाइब्रेशंस ऑन होती है, उनको आप ऑफ करोगे। तो जितनी भी अननेसेसरी साउंड्स और वाइब्रेशंस है उनको आप ऑफ करोगे, आपकी battery में ज़्यादा टाइम निकलेगा।
नंबर थ्री मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप अपने फ़ोन में जितनी भी आपको ऐप्स चाहिए नहीं, जो अननेसेसरी ऐप्स है या जिनको आप यूज़ नहीं करते हो, उनकी नोटिफिकेशन आप ऑफ करोगे। उससे दो फ़ायदे आपको मिलेंगे। नंबर वन, आपकी battery कंज्यूम नहीं होगी और नंबर टू, आप डिस्टर्ब भी नहीं होंगे। आजकल जब भी आप कोई ऐप इंस्टॉल करते हो तो सबसे पहले वो आपसे नोटिफिकेशन परमिशन मांगती है, तो आप उन नोटिफिकेशन को ऑफ करोगे। या अगर आप आजकल बच्चे अपने पेरेंट्स के फ़ोन में कुछ गेम्स इंस्टॉल करते हैं जीली जूलू ऐप्स के नाम पे कुछ, तो उनकी बहुत सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती है, उससे अननेसेसरी आपकी battery कंज्यूम हो जाती है और वो आपको डिस्टर्ब भी करते हैं। तो किसी भी नोटिफिकेशन पे लॉन्ग प्रेस करके आप वहाँ पे उस ऐप की नोटिफिकेशन ऑफ कर सकते हो। लेकिन ध्यान रहे, इंपॉर्टेंट ऐप्स जैसे व्हाट्सएप या मैसेजिंग ऐप्स की नोटिफिकेशन ऑफ नहीं करनी है, वरना आपको व्हाट्सएप मैसेज आएगी आपको पता भी नहीं चलेगा। या अगर आप मैसेजिंग ऐप की नोटिफिकेशन ऑफ करोगे, आपको फॉर एग्जांपल आपके अकाउंट से पैसे डेबिट होंगे क्रेडिट होंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो जो अननेसेसरी ऐप्स हैं उनकी नोटिफिकेशन आप ऑफ करोगे, आपकी battery में ज़्यादा टाइम निकलेगा। नंबर फोर, आजकल मॉडर्न स्मार्टफोन्स 90 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ आते हैं, 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ आते हैं, 144 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ आते हैं। अगर आप एक कैजुअल यूज़र हो और आपको रिफ्रेश रेट नहीं चाहिए तो आप उसको कम करके रखोगे, आप 90 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट पे फ़ोन चला सकते हो, उससे आपकी battery में ज़्यादा टाइम निकलेगा। आप सेटिंग्स में जाओगे, वहाँ पे डिस्प्ले सेटिंग्स में आपको रिफ्रेश रेट का ऑप्शन मिल जाएगा, जितनी आप कम करके रखोगे उतनी आपकी battery में ज़्यादा टाइम निकलेगा। हाँ, कुछ यूज़र्स कहेंगे भाई अगर आपने फॉर एग्जांपल 120 हर्ट्ज़ वाला फ़ोन खरीदा तो 90 हर्ट्ज़ पे यूज़ क्यों करे? तो देखो आपके पास ऑप्शन है, आप 120 हर्ट्ज़ पे यूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर आपको battery बैकअप ज़्यादा चाहिए तो आप रिफ्रेश रेट कम करके रख सकते हो, आपकी battery में ज़्यादा टाइम निकलेगा। और battery बचाने के लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप, आप बैकग्राउंड में ब्लूटूथ ऑफ रखोगे, वाईफाई ऑफ रखोगे। अगर आप वाईफाई ऑन रखते हो या ब्लूटूथ ऑन रखते हो तो बैकग्राउंड में आपका फ़ोन स्कैन करता रहता है, तो उससे आपकी battery कंज्यूम होती है। आप वाईफाई को भी ऑफ रखोगे, ब्लूटूथ को भी ऑफ रखोगे, और अगर हो सके तो डेटा को भी आप ऑफ रखोगे, उससे आपकी battery में ज़्यादा टाइम निकलेगा। एक और इंपॉर्टेंट टिप जो मैं आपको पर्सनली भी सजेस्ट करूँगा, आप अपने फ़ोन का डार्क मोड ऑन रखोगे। जब आप डार्क मोड ऑन रखते हो तो आपका फ़ोन कम पावर यूज़ करता है, स्पेशली अगर आपके पास ओलेड या एमोलेड डिस्प्ले है, और आपका फ़ोन ज़्यादा हीटअप भी नहीं होगा। तो अगर आप डार्क मोड ऑन रखते हो, आजकल बहुत सारे ऐप्स में डार्क मोड का ऑप्शन मिल जाता है, जैसे अगर आप फेसबुक पे वीडियो देख रहे हो वहाँ पे भी डार्क मोड का ऑप्शन मिल जाता है। डार्क मोड ऑन करने से आपकी battery में ज़्यादा टाइम निकलेगा। और अगर आपको अपनी battery सच में बचानी है या अगर आप अपना फ़ोन कम चार्ज करना चाहते हो, आप चाहते हो आपकी battery में ज़्यादा टाइम निकले, तो एक चीज़ आप ऑन रखोगे, वो है battery सेवर। Battery सेवर का ऑप्शन आजकल फ़ोन्स में मिलता है, वो आप हमेशा ऑन रखोगे। उससे क्या होगा, जो आपके फ़ोन की अननेसेसरी एनिमेशंस होगी वो बंद हो जाएगी। अननेसेसरी बैकग्राउंड एक्टिविटी, कुछ ऐप्स बैकग्राउंड में डेटा यूज़ करते हैं, battery यूज़ करते हैं, वो बंद हो जाएंगे। और battery सेवर ऑन करके आप काफ़ी हद तक आप शॉर्ट टर्म के लिए और लॉन्ग टर्म के लिए अपनी battery सेव कर सकते हो। तो ये रही कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स। अब हम कुछ कॉमन मिसकंसेप्शंस दूर करेंगे, जैसे क्या गाड़ी में चार्ज करने से कुछ होता है battery को, क्या इन्वर्टर पे चार्ज करने से battery पे कोई असर पड़ता है। तो जैसे मैंने आपसे कहा था कि अगर smartphone battery का सबसे बड़ा कोई दुश्मन है तो वो है हीट। जिस भी मेथड या जिस भी चीज़ से आपका फ़ोन हीटअप होगा वो आप बंद करोगे।
तो कुछ लोगों की आदत है वो फ़ोन यूज़ करते हैं चार्जिंग के साथ साथ, चार्जिंग पे फ़ोन लगाते हैं उसके साथ ही अपना फ़ोन यूज़ करते हैं। वो सही है अगर आप नॉर्मल यूज़ करते हो, अगर आप टेक्स्ट करते हो या ब्राउज़ करते हो, लेकिन अगर आप गेमिंग करते हो साथ साथ या आप एडिटिंग करते हो, हैवी टास्क करते हो और आपने अपना फ़ोन चार्जिंग पे लगाया है, उससे आपका फ़ोन हीटअप हो जाता है, वो आपको बार बार नहीं करना है। उससे शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म battery हेल्थ के लिए वो सही नहीं है। अब क्या इन्वर्टर पे battery चार्ज करने से battery पे कोई असर पड़ता है? ये बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन है। देखो, मैंने जब से फ़ोन लाया है तब से मैं इन्वर्टर पे ही अपना फ़ोन चार्ज कर रहा हूँ और मुझे आज तक कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। There is nothing wrong in charging with inverters. और same applies for power bank. अगर आप पावर बैंक से चार्ज करते हो, गिवन आपके पास एक अच्छा चार्जर होना चाहिए और आपके पास एक अच्छा पावर बैंक भी होना चाहिए। अगर आपका फ़ोन हीटअप हो जाता है, अगर आप फॉर एग्जांपल पावर बैंक से चार्ज करते हो, आपका फ़ोन हीटअप हो जाता है, तो that is a problem. Same applies for अगर आप गाड़ी में चार्ज करते हो, आपके पास अच्छा चार्जर होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ लोग क्या करते हैं, वो अपना फ़ोन गाड़ी में चार्जिंग पे लगाते हैं और अपना फ़ोन रखते हैं डैशबोर्ड पे, जहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट होती है, तो उससे आपका फ़ोन हीटअप हो जाता है बाहर सनलाइट की वजह से। वो प्रॉब्लम है, ऐसा कभी नहीं करना है। The worst thing you can do, जब आपका फ़ोन हीटअप होगा उस टाइम आप चार्जर कनेक्ट करोगे, वो सबसे बड़ी गलती होती है। तो अगर आपका फ़ोन हॉट होगा उस टाइम आप चार्जर कनेक्ट नहीं करोगे। और एक्सट्रीम कंडीशंस, अब हीट की बात नहीं है, जब आपका फ़ोन ठंडा भी होगा, अभी कश्मीर में आपको पता है रात को माइनस सेवन भी चला जाता है, माइनस टेन भी चला जाता है। कुछ लोग सुबह उठ के उनका फ़ोन बहुत ज़्यादा ठंडा होता है, वो चार्ज, चार्जर कनेक्ट करते हैं, वो गलती होती है। सबसे पहले मैं आपको सजेस्ट करूँगा, जब आप रात को सोओगे कश्मीर में तो आप अपना फ़ोन किसी क्लॉथ में बंद करके रखोगे ताकि आपका फ़ोन वार्म रहे, लेकिन मॉइस्चर का ख्याल रखना है, मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। बाकी आप अपने फ़ोन को किसी क्लॉथ में बंद करोगे ताकि आपका फ़ोन वार्म रहे। और जब आप सुबह उठोगे आपका फ़ोन ठंडा होगा तो थोड़ा वेट करना है, जब आपका फ़ोन वापस होश में आ जाएगा फिर उसके बाद आप चार्जर कनेक्ट कर सकते हो। तो कहने का मतलब यह है कि जब तक आपके फ़ोन को स्टेबल वोल्टेज मिलेगी, या अगर आपका फ़ोन हीटअप नहीं होता है किसी भी मेथड से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इनमें से जिस भी मेथड से प्रॉब्लम होगी तो आपको साइंस दिख जाएंगे, जैसे आपका फ़ोन हीटअप होगा। नंबर टू, फॉर एग्जांपल आपने देखा अभी आपका फ़ोन सेवेंटी परसेंट है और उसने जंप किया डायरेक्ट एटी परसेंट पे, तो वो प्रॉब्लम है। ये प्रॉब्लम्स आपको दिख जाएंगे अगर आप गाड़ी में चार्ज करते हो, या अभी आपका फ़ोन एटी परसेंट चार्ज था वो डायरेक्टली सेवेंटी परसेंट पे आ जाएगा, तो ये कुछ प्रॉब्लम्स आपको दिख जाएंगे अगर आप गाड़ी में चार्ज करते हो, किसी चीप पावर बैंक से चार्ज करते हो या किसी और मेथड से आप चार्ज करते हो, तो ये साइंस आपको दिख जाएंगे। अगर ये साइंस आपको नहीं दिखते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप किसी भी मेथड से अपना फ़ोन चार्ज कर सकते हो। So that is it for this video. I hope आपको कुछ हासिल होगा इस वीडियो से। अगर आपने इस वीडियो से कुछ सीखा तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो। बाकी आपको इस चैनल पे ऐसी वीडियोस मिलती रहेगी तो पेज को फॉलो करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। See you guys in the next one, तब तक के लिए टेक केयर।